सब्सक्राइब कीजिए my help care YouTube channel को और दबाइए इस घंटे को ताकि आपको मिले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी की जानकारी सबसे पहले और ये बिल्कुल फ्री है।
किसी भी mp3 music file में अपना फ़ोटो कैसे लगाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राज और आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल माई Help Care. तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। आपको प्ले स्टोर से एक छोटा सा एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है। आपको प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पे लिख देना है आपको star music tag, star music tag लिखना है और इसे आपको सर्च कर लेना है। सर्च करके इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो मैंने इंस्टॉल करके रखा है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। बहुत ही सीधा सा काम है। तो चलिए मैं इसे यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। जो म्यूज़िक आपको पसंद आ रहा है उसे आप सिलेक्ट कर लीजिए जिसमें आपको फ़ोटो लगाना है। चलिए मैं एक इसे ले लेता हूँ। यहाँ पे देखिए नो इमेज लिख रहा है। अब यहाँ पे फ़ोटो डालना है तो मैं यहाँ से एक फ़ोटो क्लिक कर लेता हूँ। पिक पिक्चर पे जाना है आपको, यहाँ पे पिक पिक्चर जो लिखा हुआ है उस पे जाना है और आपको अपने गैलरी से जो फ़ोटो आपको डालना हो उसे आप यहाँ से चूज कर सकते हैं। चलिए मैं इस फ़ोटो को वहाँ पे डाल देता हूँ। ये हो गया। और उसके बाद आपको इसमें कुछ ज़्यादा सेटिंग वेटिंग नहीं करना है। एल्बम जो लिखा हुआ एल्बम, वहाँ पे आपको कुछ नाम दे देना है। चलिए मैं नाम दे देता हूँ, कुछ भी दे देता हूँ, सैम्पल लिख देता हूँ, सैम्पल। और ऊपर में सेव लिखा हुआ उस पर आपको क्लिक कर देना है। ये हो रहा है सेव आपका, बस हो गया सेव। देखिए फ़ोटो आ गया इसमें, आसानी से अभी इसे प्ले कर सकते हैं। मैं म्यूजिक फाइल में जाके प्ले करके दिखा देता हूँ आपको। म्यूजिक फाइल में मैंने सैम्पल लिखा था तो यहाँ पे सैम्पल लिख के सर्च करता हूँ तो वो वाला म्यूजिक आ जाएगा। देखिए ये वाला म्यूजिक आ गया। मैं इसे यहाँ से प्ले कर लेता हूँ। देख सकते हैं म्यूजिक बज रहा है और ये फ़ोटो आ रहा है। लेकिन दोस्तों इसका थोड़ा सा एक प्रॉब्लम मैं आपको बता देता हूँ। Android अगर आपका 4.4 है या उससे नीचे का है तो जब आप जाइएगा म्यूजिक टैग में फ़ोटो एडिट करने के लिए, फ़ोटो डालने के लिए, तो आपको करना क्या होगा कि कोई भी फाइल आप सिलेक्ट कीजिएगा जो mp3, उसको पहले आप भेज लीजिएगा फ़ोन मेमोरी में, तब आपका सेलेक्ट होगा। नहीं तो यहाँ पे किसी भी फाइल में क्लिक कीजिएगा तो वो बोल देगा कि पहले आप अपने mp3 song को फ़ोन मेमोरी में भेज लीजिए, तब यहाँ पे आप एडिट कर पाएंगे। क्योंकि ऐसा उन्होंने बना के रखा है तो मैं क्या कर सकता हूँ। ये एप्लीकेशन उसी तरह का है। अगर आपका Android चार के ऊपर है, पाँच है, सिक्स है तो आप आसानी से कर सकते हैं, और अगर उससे नीचे का है तो आपको सॉन्ग को पहले फ़ोन मेमोरी में भेजना होगा और उसके बाद आसानी से फ़ोटो को डाल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और अभी तक माई Help Care को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो वीडियो के नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब लिखे हुए वर्ड पे क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पर रोज़ाना नई नई टेक वीडियो लेकर आता रहता हूँ। अभी के लिए इतना ही। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।